दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. इसके पहले दो ग्रहण बीत चुके हैं, जो कि पाँच जून दो हज़ार बीस को पड़ा था, एक चंद्र ग्रहण था और तुरंत ही कुछ दिनों के बाद यानी इक्कीस जून दो हज़ार बीस को एक सूर्य ग्रहण पड़ा था। लेकिन आने वाले कल यानी कि 5 जुलाई दो हज़ार बीस में भी एक चंद्र ग्रहण की आशंका जताई जा रही है। लेकिन गर्भवती महिलाओं को किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, कंप्लीट आज इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगी। और ये जो कल वाला जो यानी 5 जुलाई दो हज़ार बीस वाला जो होने वाला है चंद्र ग्रहण, वो एक उपछाया का चंद्र ग्रहण है जो कि सुबह में आठ बज के सैंतीस मिनट से शुरू होगा और रहेगा ग्यारह बज के बाईस मिनट तक। तो गर्भवती महिला को बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है, जो आपके नियम हैं वो उसको पालन करना है, कुछ सावधानियां बरतनी है। लेकिन आप ये सोच के चलिए कि ये उपछाया का ग्रहण है, इसका ग्रहण का ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी आपके मन में कहीं भी कुछ भी डाउट है तो आप उपाय कर सकते हैं और अपने बच्चे की रक्षा कर सकते हैं। देखिए, ऐसा माना जाता है कि जो ग्रहण होती है उसकी छाया गर्भवती स्त्रियों पे नहीं पड़नी चाहिए। तो आपको कोशिश ये करना है कि आप घर से बाहर नहीं निकलिए और घर के खिड़की दरवाजे भी अच्छी तरह से बंद कर लीजिए। अगर आप खिड़की खोले भी हैं तो पर्दे से ढक दीजिए ताकि उसकी जो छाया है उसका जो हार्मफुल रेज है आपके कमरे तक नहीं पहुंच पाए। लेकिन इसके साथ एक और भी बात मैं ये बोलूँगी कि अगर आपको किसी तरह की इमरजेंसी है, कहीं ऐसी सिचुएशन भी बन जाती है कभी कभी garbhavastha में या अदर देन आपको घर से बाहर निकलना पड़ता है, तो अगर ऐसा निकलने का आपको संभावना ही पड़े तो कुछ ध्यान कर रख के आप बाहर निकल सकते हैं। अपने आप को पूरी तरह से अच्छे तरीके से ढक लीजिए ताकि इसका हार्मफुल रेज आपके ऊपर नहीं पड़े। और ऐसा माना जाता है कि सूतक काल के समय से ही आपको खाना पीना नहीं चाहिए या फिर आपको पानी वगैरह भी नहीं पीना चाहिए। लेकिन सोच के देखिए कि गर्भवती स्त्रियां इतनी देर तक कैसे बिना खाए पिए रहेंगी। ऑब्वियस सी बात है कि उनके और उनके बच्चे के लिए काफ़ी असर हो सकता है। तो आप अगर खाने पीने की चीज़ें अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके पहले precautions के रूप में या फिर जो बड़े लोगों की मान्यता है उसके हिसाब से बस उसके ऊपर तुलसी का पत्ता रख दीजिए, पीने का जो पानी है उसके ऊपर भी तुलसी का पत्ता रख दीजिए, तो ऐसा माना जाता है कि ग्रहण का जो दुष्प्रभाव है वो कम हो जाएगा। और ऐसे भी ये उपछाया का चंद्र ग्रहण है तो आपको इतनी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अपने मन में एक चीज़ आती है तो आप ये सब चीज़ फॉलो कर सकते हैं, अपने बड़े लोगों की भी इच्छा को आप रख सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और रही बात आप लेट सकते हैं, बैठ सकते हैं या करवट ले सकते हैं, तो जी हाँ, आप बिल्कुल लीजिए, क्योंकि देखिए प्रेग्नेंट इंसान को, एक प्रेग्नेंट लेडी को बहुत सारी चीज़ों कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, वो इतना ज़्यादा लंबे समय तक खड़ी नहीं रह सकती हैं या लगातार काम नहीं कर सकती हैं, तो उनको बीच बीच में रेस्ट की ज़रूरत है। तो उनको रेस्ट करने के लिए ऑब्वियस सी बात है कि वो लेटेंगी ही, वो बैठेंगी ही, तो वो बैठ जाएँ इत्मीनान से, इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं है। और हाँ, अगर आप कर सकती हैं तो अपने भगवान को याद करिए। बहुत लोगों का ये भी मानना होता है कि इस समय पूजा पाठ नहीं किया जाता है। मैं पूजा पाठ की बात नहीं कर रही हूँ, बस अपने भगवान से अपने और अपने बच्चे के सुखद भविष्य के लिए आप कामना करिए कि मेरा बच्चा अच्छे से इस दुनिया में आ जाए, इतना तो आप कर ही सकते हैं। तो ये जो एक घंटे दो घंटे का जो समय है उसको आप चिंतन में लगाइए, अपने भगवान को याद करिए, उनसे प्रार्थना करिए कि सब कुछ आपके अच्छे से हो जाए, डिलीवरी अच्छे से हो जाए। और एक छोटा सा उपाय आपको यही बताऊंगी कि आपको करना क्या है। देखिए, अगर आपको कि कैसे भी आपके भूल चूक हो जाए, क्या हो जाए, आप उसके बारे में चिंता मत करिए, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि ये उपछाया का चंद्र ग्रहण है। तो आपको सिर्फ चाहिए का कि आपको अपने हाइट के अकॉर्डिंग, जैसे जितनी आपकी हाइट है वो उसके अकॉर्डिंग आपको एक धागा नाप लेना है अपने सर से लेके पाँव तक। उसको आप नाप के आपको दीवार के ऊपर टांग देना है। उसको इसमें किसी तरह का गांठ वगैरह नहीं होना चाहिए और उसको आप टांग दीजिए और सेलो टेप की मदद से चिपका दीजिए। और देख लीजिए, ये बहुत ही सटीक उपाय है जो कि आप किसी भी ग्रहण में कर सकते हैं, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो। और देखिए, ट्रस्ट मी दोस्तों, मेरी खुद की प्रेगनेंसी में मैंने ऐसा किया और भगवान की दया से मेरे दोनों बच्चे काफ़ी स्वस्थ हैं और आप लोग भी यही चीज़ करिए। लेकिन हाँ, एक चीज़ की मैं आपको पर्सनली एडवाइस करूँगी कि किसी तरह की काटने की, बुनने की या सिलाई बुनाई जैसी चीज़ें बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ग्रहण में इस तरह की चीज़ें काफ़ी वर्जित होती हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये दो घंटे तैंतालीस मिनट का जो समय है, आप जानते हैं कि इतना बड़ा भी ड्यूरेशन नहीं कि उस वक्त आपको सिलाई की ज़रूरत है। उसके बाद भी आप कर सकते हैं या सूतक काल बीत जाएगा उसके बाद आप करिए, एक दिन के बाद ही कर लीजिए। तो इतना सिलाई करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो बेशक आप इस चीज़ को बाद के लिए टाल दीजिए, क्योंकि इस समय आपको पेन पेंसिल तक का इस्तेमाल भी नहीं करना होता है। तो आप कोशिश ये करिए कि आपको ना पेन का इस्तेमाल करना पड़े, ना पेंसिल का, ना चाकू का, कैंची का, जितनी भी नुकीली चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करिए। बड़े लोगों की मान्यता है तो उनको फॉलो करिए, उनकी बात को भी रख लेना, कोई गलत बात नहीं है। लेकिन हाँ, उसके पहले अपने और अपने बच्चे की कंफर्टेबिलिटी या सुरक्षा का ध्यान रखते हुए नियम कानून उतने ही फॉलो होने चाहिए जितना कि बर्दाश्त होता है आपके शरीर पे, और किसी तरह का नुकसान नहीं होना चाहिए, तभी आप इस सब नियम कानून को फॉलो करें। तो इसलिए आराम से आप खाइए पीजिए, आराम से लेटिए और ग्रहण के बारे में ज़्यादा चिंता मत करिए। वैसे भी उपछाया का ग्रहण है, इसमें कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो होप आपको ये सारी डाउट्स क्लियर हो गई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। Thank you so much for watching Twins My World.